Savarkar Smarak television में आपका स्वागत है। हम इस बात के लिए बड़े ममनून हैं, खुश हैं, उत्साहित हैं कि इस टेलीविज़न के इनॉग्रल में Savarkar Smarak के स्टूडियो के इनॉग्रेशन के पहला इंटरव्यू देश के जाने माने Director, Writer, लेखक और आज के Kashmir के जो स्थिति है उसकी पृष्ठभूमि को देखें, इतिहास को देखें तो 1924 में जो Jammu Kashmir का पहला उर्दू का अखबार निकला, उस अखबार को निकालने वाले Ved Rahi साहब के पिताजी आज Ved Rahi साहब हमारे साथ हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत स्वागत। Ved Rahi साहब, Kashmir देश के लिए नहीं पूरे अंतर्राष्ट्रीय मामलों में सुर्खियों में छाया रहता है। Kashmir के बारे में बहुत सारे नैरेटिव पिछले कई सालों से हम देख रहे हैं। आपका कोई छियासी बरस आपकी उम्र होने जा रही है। आप एक ऐसे परिवार में पैदा हुए जहां Jammu Kashmir का पहला अखबार निकला और जिस घर से अखबार निकलता है उस घर के अंदर साधारण बातें नहीं होती हैं। आपने अपने सामने इतिहास को बनते और बिगड़ते देखा है और आपका कोई राजनीतिक किसी से संबंधित नहीं है। आज के दौर में जब लोग अपनी बातों में राजनीतिक एजेंडे को ध्यान में रख के, उस नफ़े नुकसान को ध्यान में रख के बात करते हैं तो सच बात कहने की हिम्मत नहीं होती है। आज का देश आपसे ये जानना चाहता है कि आपने और आपके पिताजी ने क्या कल्पना की थी कि जो आज Jammu Kashmir की स्थिति है ये कभी आपके दिमाग में आई थी?
ये तो कभी सोचा नहीं था कि आज जो हो रहा है वो ऐसा होगा। लेकिन आज जब हम ये बात कर रहे हैं आपस में, तो मैं समझता हूँ कि जो हो रहा है इससे अच्छा नहीं हो सकता था कभी, जो आज हम बात कर रहे हैं। क्यों कि मैं गवाह रहा हूँ इस बात का। आ, मेरी उम्र उस वक्त पच्चीस तीस साल की थी जब मैं Jammu Kashmir में ही था, वहाँ रेडियो स्टेशन में काम करता था। उसके बाद Kashmir के इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में मैं एडिटर था एक मैगज़ीन का। तो बहुत कुछ मेरे सामने ही हुआ है और मैं आंखों देखी बात करता हूँ ये कि उसके बाद जो सिचुएशन ख़राब हुई है Kashmir की, मैं समझता हूँ कि उसके पीछे सबसे ज़्यादा करप्शन का हाथ है। जो भी हुआ उस वक्त, आज से सत्तर, साठ सत्तर साल पहले, जबकि मैं होश में था, अच्छी जवानी में था मैं और अपने सामने देख रहा था, तो वहाँ मैं समझता हूँ कि मूलतः ये करप्शन की वजह से हुआ है। और ये जो धीरे धीरे सिचुएशन ख़राब होती चली गई Kashmir की, इसका मूल कारण मुझे करप्शन ही लगता है कि बेबाकी से मैं ये कहना चाहता हूँ कि कश दिल्ली की सरकारों ने, एक सरकार ने नहीं, कई सरकारों ने Kashmir को जो जैसे लहू लगाना किसी का होता है, मुंह को लहू लगाना, जो पैसे वहाँ भेजे हैं, ये सोचकर कि Kashmir को हम अपना तभी बना सकते हैं अगर हम पैसे वहाँ भेजेंगे, और वो पैसे तो आम लोगों तक पहुँचे नहीं, गरीब आदमी तक तो पहुँचे नहीं, वो कुछ पचास साठ सौ फैमिलीज तक पहुँचे। और दूसरी वजह, ये पैसे क्यों पहुँचे, मैं समझता हूँ कि जो पैसे वहाँ भेजे जाते थे वो आधे पैसे तो दिल्ली में ही रह जाते थे और आधे वो कुछ फैमिलीज जो थी वहाँ वो खा लेती थी। और जो और यही हालत पाकिस्तान की भी है। पाकिस्तान क्यों Kashmir को छोड़ नहीं सकता कि उसकी भी जितनी सरकारें आई वो जितना पैसा वहाँ Kashmir में भेजती हैं वो आधा तो इस्लामाबाद में ही रह जाता है आज भी। तो ये जो पैस ये करप्शन जो हुई इसकी वजह से वहाँ का आम आदमी उसमें कुचला ही गया। और
नहीं राही साहब, मैं मैं आपकी बात तो समझ गया।
सुनिए, कुचला गया और बाद में एक ऐसी सिचुएशन आ गई कि वहाँ के लोगों में बेचैनी बढ़ने लगी। तो वो लोग, उन्होंने सोचा कि हम इस्लाम का, ये लोग ज़्यादातर मुसलमान हैं, तो इस्लाम का नाम लेकर हम इनको चुप कराएं, इनको दूसरे रास्ते पे लगा दें, दूसरे रास्ते पे। तो उन्होंने मज़हब का नाम लेकर उनको बहकाना शुरू कर दिया। वो लोग उसमें बह गए और वो वो करप्शन जो है India से भी होती रही, Bharat की सरकारें भी करती रहीं, पाकिस्तान के लोग भी, पाकिस्तान की सरकारें भी करते करते रहीं। लेकिन आज जो ट्वेंटी फोर्टीन के बाद आज जो मेरे ख्याल में मोदी जी ने जो किया, इसके अलावा और कोई चारा नहीं था कि ये सर्जरी की जाती। और आपने देखा होगा कि आ, ये, ये इतना बड़ा वबाल India में उठा CAA के ख़िलाफ़, Kashmir में भी इसका रिएक्शन नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? इसलिए नहीं हुआ कि वहाँ के लोग वो पिछले सत्तर सालों से जो हो रहा था उससे तंग आ चुके थे, इसलिए वहाँ इसने भी कोई असर नहीं किया।
मेरा मेरा जो सवाल है, देखिए करप्शन तो एक ऐसा वायरस है जो पूरे देश में है, पूरी दुनिया में है, लेकिन करप्शन अपनी जगह है। बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहां पैसा जाता है तो वहां कुछ परिवार होते हैं। दिल्ली में भी एक सरकार थी जो <coughs> परिवार चला रही थी, परिवार के थ्रू देश चल रहा था। लेकिन मेरा बड़ा सवाल यह है कि ये कैसे मुमकिन है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब संविधान बना तो वो लोग जो आप उस जमाने में जिन लोगों को आपने अपने घर में देखा होगा, चाहे वो शेख अब्दुल्ला हो, उन लोगों ने पहले 370 लिया और 370 के अंदर आपने स्पेशल पावर ली, तब तो करप्शन का सवाल नहीं था। तो सवाल यह था कि Jammu Kashmir Bharat की धरती पर एक इस्लामिक राज्य क्यों बनने दिया गया, एक टू नेशन थ्योरी के तहत एक राज्य को क्यों स्थापित होने दिया, क्योंकि देश तो इसी थ्योरी पे विभाजित हुआ था। मेरा दूसरा सवाल यह है कि 370 भी आपने दिया, आपने कहा Bharat की सुप्रीम कोर्ट की लिमिटेड पावर होगी, आपने कहा Bharat की संसद की भी लिमिटेड पावर होगी, और फिर आपने चार साल बाद 14 मई उन्नीस सौ चौवन को Bharat के संविधान के खिलाफ जाकर के आर्टिकल 35 भी दे दिया। तो इसका नतीजा यह हुआ कि Jammu Kashmir Bharat की धरती पर एक ऐसा राज्य बना जो केंद्र को टर्म डिक्टेट करता था और केंद्र को या मरकज को ब्लैकमेल करता था।
नहीं, वो इसलिए मैं आपको मेरा जो मेरा नज़रिया है वो ये है, क्योंकि मैंने अपनी आंखों से बहुत कुछ देखा और मैं समझता हूँ कि मैं अगर ईमानदारी से बोलूँ तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला Kashmir के लीडर थे, इसमें कोई शक नहीं है।
जी जी जी।
और उन्होंने, और वो नेहरू जी के, पंडित जवाहरलाल नेहरू के दोस्त भी थे। वो अगर वो India में इसलिए भी जाना चाहते थे कि नेहरू तो अपने दोस्त हैं, Kashmir का मैं लीडर हूँ, आप पाकिस्तान के साथ मिलूँगा तो मैं वहाँ जिन्ना के अंडर हो जाऊँगा, जिन्ना क्या चाहेंगे मुझसे ये मुझे क्या पता। तो मेरा ख्याल ये है कि शेख अब्दुल्ला ने जो India के साथ जाना चाहा, उसका एक कारण ये भी था कि मैं Kashmir का सरबराह बनूं, बड़े से बड़ा आदमी बनूं, और वो बन गए। उन्होंने महाराजा हरि सिंह को भी वहाँ से छुट्टी करवा दी। उन्होंने उनके बेटे डॉक्टर करण सिंह को वहाँ का सदर रियासत बना दिया, वो गवर्नर की तरह थे। धीरे धीरे उनका भी वो ख़त्म हो गया। और वहाँ जो, और चूँकि Bharat सरकार की गलती से मामला जो है यूएनओ में चला गया, तो वो एक मजबूरी उन्होंने दिखानी शुरू कर दी, जिस जो रियलिटी भी थी कि अगर हम शेख अब्दुल्ला की बातें नहीं मानेंगे तो यूएनओ में अपना स्टैंड कैसे खड़ा करेंगे, ये कैसे बोलेंगे कि वहाँ के अवाम जो है वो हमारे साथ है। तो उनको ये इस बात को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस बात का बहाना लेकर वहाँ वहाँ बहुत सारी बातें, जैसे आप कह रहे हैं 370, 35A, ये सब ज़बरदस्ती बिना पार्लियामेंट में अप्रूव किए मजबूर किया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, राष्ट्रपति को, उन्होंने साइन कर दिया और वो गलत बातें वहाँ हो गई।
प्रेसिडेंशियल ऑर्डर।
और शेख अब्दुल्ला ने अपनी असम्बली में, विधानसभा में ये ला पास कर दिया कि वहाँ के ये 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 हमारे पास ये ताकत है कि हम किसको अपना नागरिक बनाएं या नहीं बनाएं।
लेकिन इसमें इसमें एक फैक्टर ये भी है कि जो कुछ Kashmir में जनवरी 1990 को हुआ,
हाँ,
उससे पहले भी 1947 में, क्योंकि उस दौर के बारे में बहुत ज़्यादा हिस्टोरियन या Writer ईमानदार नहीं रहे हैं, लोगों ने 22 तरीके से बहुत सारी बातें डिस्क्राइब की हैं। जब वो बद्दुओं या कबायलियों के शक्ल में Hindusthan में जो हमला हुआ, खासतौर से Kashmir में, उस वक्त का जो मंजर है, उस वक्त आपने अपनी आंखों से देखा है, वो क्या मंजर था और उसमें क्या एजेंडा था,
नहीं, मैं मन, <laughs> मैंने देखा ही नहीं, मैं उसका विक्टिम भी रहा हूँ, क्योंकि मैं उस वक्त मेरी उम्र तेरह चौदह बारह तेरह बरस की थी।
वो मैं सुनना चाहता हूँ।
और वो इतना उन्होंने जब अटैक किया, जब उन्होंने देख पाकिस्तान ने जब देखा कि शेख अब्दुल्ला और पंडित जवाहरलाल नेहरू आपस में मिल गए हैं और नेहरू जी ने शेख अब्दुल्ला की सभी बातें मान ली हैं, नाजायज़ बातें भी मान ली हैं, तो अब ये Kashmir तो पाकिस्तान के साथ आएगा नहीं, तो इस पर अटैक कर दो। तो उन्होंने कबायलियों की शक्ल में अपना वहाँ फ़ौज अपनी भेज दी।
रेगुलर।
तो मैं उस वक्त Jammu में था, मेरी उम्र बारह तेरह बरस की थी और मेरे पिताजी का वो Jammu से उस वक्त मेन जो अख़बार था वो हमारा ही अख़बार था, हमारे घर से ही निकलता था। तो मेरे पिताजी ने मुझे बोला कि मेरे मेरे छोटे भाई थे जिनकी उम्र नौ साल की थी, हम दोनों को उन्होंने एक गाड़ी में बिठा दिया कि तुम लोग Jammu से भागो, हम नहीं भागेंगे, तो तुम लोग भागो और पठानकोट जाओ और तुम्हारे नानिहाल से जो लोग आए हुए हैं लाहौर से अमृतसर गए हैं, तुम उनके पास जाके ठहरो। लेकिन वहाँ तक पहुँचना कैसे था, वहाँ तो Jammu से पठानकोट का रास्ता ही कोई नहीं था। तो हम एक टूटी फूटी सी पुराने किस्म की बस में बैठे और दरिया में उस बस को धक्के देते हुए, और भी बहुत सारे लोग थे, सब लोग दरिया में उतर जाते थे, उसको धक्का देते थे, फिर वो जंगल में चलती थी। फिर हम किसी तरह से दो चार दिन में पठानकोट तक पहुँचे और वहाँ ट्रेन की छत पे बैठ के हम दो भाई छोटे छोटे वहाँ पहुँचे। फिर हमने वहाँ अपने नानिहाल के लोगों को ढूंढा और ढूंढ कर वहाँ पनाह ली हमने उन सर्दी के दिनों में। तो मैं आपसे कह रहा हूँ, मैंने अपनी आंखों से देखा है। और वहाँ से जो हमला हुआ था, वहाँ से जो लोग आए थे मीरपुर, मुज़फ़्फ़राबाद और उन इलाकों से, वो हम देख रहे थे कितनी बुरी हाल बुरे हालात में आए हुए थे। और उनका किसी मेरे हाँ मेरी मेरी सगी मासी वहाँ मीरपुर में थी। आ, मेरे वो फूफा वो कैसे अपने बच्चों को लेके भागे आए, उन्होंने हमें इतनी इतनी दर्दनाक कहानियाँ सुनाई कि कितनी औरतों को पकड़ के वो ले गए हैं कबायली, और कैसे वो यहाँ एक दो इतने दर्दनाक वाक़यात थे वो। एक बात एक बात जो उन्होंने मुझे बताई कि एक लड़के ने एक एक माँ ने अपने जब कबायली उनके घरों तक पहुँच जा पहुँच चुके थे तो एक माँ ने अपने बेटे से कहा ये तलवार लो और जल्दी से मेरा गला काट दो, अपनी वाइफ का भी अपनी बहन का भी, और भागो यहाँ से तुम। तो उसने माँ को भी मारा, कहने से वाइफ को भी मारा, बहन को भी मारा, भागा और फिर वापस आया और उनके गले से वो उन, उनके जेवरात निकाल के फिर भागा। और ऐसे बहुत सारी बातें हैं कि किन कितने मैंने ख़ुद अपनी आंखों से राजौरी में वो कुआं देखा है जिसमें औरतों ने, पता नहीं कितनी औरतों ने, हिंदू औरतों ने वहाँ छलांग लगाई है और वो मैंने आधा भरा हुआ, वो हड्डियों से भरा हुआ कुआं देखा है। तो उस वक्त जो पाकिस्तान ने ये जो अटैक किया था, तो आप उसकी तो कहानी भी बयान करनी भी मुश्किल है कि वहाँ क्या क्या हुआ।
लेकिन एक एक बात मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो घटना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई और आप वो कत्लो गारत देख चुके हैं, लेकिन उसी समाज के साथ न इस बार पाकिस्तान ने अटैक किया, न कोई बाहर से ताकतें आई। और 19 जनवरी 1990 को जिस Kashmir को आप लगातार पिछले 40 साल से हम ये सुन रहे हैं, कश्मीरियत, जमहूरियत और इंसानियत, ये कौन सी इंसानियत थी और कौन सी कश्मीरियत थी कि वैली में मुसलमानों की गिनती ज़्यादा थी, आपने वहाँ से लाखों पंडितों को मारा और मार के भगा दिया। और वो वो एक तरीके से दूसरा मैसेकर मैं कह सकता हूँ।
नहीं, ये देखिए, ये पॉलिसी जो है ये शुरू से ही रही। Kashmir में जितनी भी सरकारें आई, शेख अब्दुल्ला की आई, उसके बाद मीर कासिम की आई, उसके बाद सादिक साहब की आई, वो मैंने सब देखा है। तो मेरे ख्याल में किसी भी सरकार ने, सिवाय एक सादिक साहब की एक सरकार थी, लेकिन बाकी जितनी भी सरकारें थी, फ़ारूक अब्दुल्ला साहब और ये बाद में उमर अब्दुल्ला साहब, ये सारी जितनी भी सरकार, उन उनका ये पॉलिसी रही है कि हम Kashmir में ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमान बसाएं और Jammu. और देखिए 47 में जो पाकिस्तान ने अटैक किया, जो मैंने आपको बताया मुजफ्फरनगर, मुजफ्फराबाद, और इसमें क्या हुआ, Kashmir में बारामूला में कितने सिख रहते थे, उनका कैंप Kashmir में नहीं बनाया गया, उनको डगियाना कैंप Jammu में बनाया गया, ताकि वो सिख हैं, नॉन मुस्लिम हैं, उनको Jammu में ही भेजा जाए।
मीरपुर।
तो ये पॉलिसी जो उनकी थी वो शुरू से ही रही थी कि ये वहाँ Kashmir में मुस्लिम आबादी ही ज़्यादा रहे हर हर तरह से। और फिर और Jammu में जो लोग मुजफ्फराबाद, मीरपुर, इन लोग, इनकी तरफ से तो लोग आए वहाँ लुट लुटा के बर्बाद होकर आए। जो जो लाहौर और सियालकोट और पंजाब से लोग Jammu में आए, जिनकी तादाद हज़ारों में थी, जो अब लाखों में है, उनको वहाँ वोट डालने का हक ही नहीं दिया गया। जैसे आपने कहा थर्टी थर्टी फाइव ए क्या है, उन लोगों को, वो आज लोग लाखों में हैं, उनको Kashmir असम्बली में वोट डालने का भी हक नहीं था। तो इसी वजह से Kashmir की असम्बली में मुसलमानों की मेंबर्स की तादाद ज़्यादा थी, हिंदुओं की कम थी, और वो राज करते थे और अपनी मर्ज़ी से करते थे।
तो एक तो 1947 का पूरा हादसा और आप जो अभी वर्तमान में 90 का हुआ है और जो आप बता रहे हैं कि ये शुरू से चल रहा था, उसके बावजूद भी ये जुमला कितना आप इसे, इसके बारे में आपकी टिप्पणी इसलिए ज़रूरी है कि जो बार बार हमने कहा कि कश्मीरियत, कश्मीरियों को कश्मीरियत चाहिए, इंसानियत चाहिए, जमहूरियत चाहिए, ये नैरेटिव मुझे जब सुनता हूं तो मुझे लगता है क्या इंसानियत बिहार के लोगों को नहीं चाहिए, यूपी के लोगों को इंसानियत नहीं चाहिए? ये कश्मीरियत की आड़ में बार बार जो बात कही जाती है उसमें एक धर्म के लोगों के साथ लगातार अत्याचार, लगातार साइडलाइन, आपने पॉलिसीज में किया, मारकाट भी की, मस्जिदों का इस्तेमाल भी किया, इस्लाम का इस्तेमाल भी किया, लेकिन ये जुमला बार बार चलता रहा, कश्मीरियत कश्मीरियत। आखिर ये कश्मीरियत क्या थी जिसका गुणगान किया जा रहा था या जिसकी चादर में कश्मीरी पंडितों को, डोगराओं को, हिंदुओं को, सिखों को, बौद्धों को, जैनों को, सबको आपने एलिमिनेट करके माइनॉरिटी में करा।
नहीं, बात ये है कि वहाँ के, मैं समझता हूँ वहाँ के जो आम मुस्लिम हैं वो वो नहीं थे जो जो आ, शुरू में जब वहाँ शेख अब्दुल्ला साहब की हुकूमत बनी तो उन्होंने बड़ी ये सोच के वहाँ के अवाम, चूँकि उनके लीडर थे शेख अब्दुल्ला, इसमें कोई शक नहीं है, तो वहाँ के लोगों को ये एतराज़ नहीं था कि कि यहाँ हिंदू हैं या ये कुछ। ये बाद में जब वहाँ के वहाँ वहाँ के लोगों ने, हिंदुओं ने और मुसलमानों ने भी जब ये देखना शुरू किया कि ये पाकिस्तान से भी पैसा आ रहा है, कि दिल्ली से भी पैसा आ रहा है, वहाँ की सरकारें भेज रही हैं, और ये पचास या सौ या दो सौ फैमिली जो हैं ये सारा पैसा वही खा रहे हैं, तो हम इनके साथ क्या क्यों रहें। और वहाँ की जो वो जो पैसा खा रहे थे लोग, जो वहाँ की हुकूमत भी कर रहे थे, उन्होंने सोचा अगर ये लोग जाग जाएंगे, हिंदू और मुसलमान दोनों, तो ये बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, हमारा पैसा तो बंद हो जाएगा। उन्होंने ये मुसलमान उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि ये Kashmir तो मुसलमानों का है या अक्सरियत मुसलमानों की है, हाँ हमें हम तो पाकिस्तान के साथ जाएंगे, पाकिस्तान तो मुस्लिम देश है। तो धीरे धीरे जो ब्रेन वाश हुआ उनको, और उन्होंने उनको पैसे भी खिलाए, उनको पैसे भी दिए उनको ऊपर ऊपर से कुछ लोगों को, तो ये धीरे धीरे जो ब्रेन वाश हुआ तो लोगों ने, हिंदुओं और मुसलमानों में ये ड्रिफ्ट, ये, ये नफ़रत पैदा होनी शुरू हो गई और अल्टीमेटली उसका नतीजा ये निकला जो कट्टर मुसलमान चाहते भी थे, उसका नतीजा ये निकला कि Kashmir से हिंदुओं को बिल्कुल निकाल दो और वो निकल गए। और और ट्रेजिडी ये है कि वहाँ से जो इतने लाखों हिंदुओं को निकाल दिया गया, सारे Bharat में किसी ने भी अपने घरों से बाहर निकलकर एजिटेट नहीं किया, एजिटेशन नहीं की, कुछ भी नहीं किया कि लाखों हिंदुओं को अपने ही देश में अपने घरों से निकाल दिया गया है।
ये तो दुनिया का पहला ऐसा एक्सोडस था, जेनोसाइड था कि लोग अपने ही देश में शरणार्थी बने।
आप बने। और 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 करोड़ों जो इस देश के हिंदू ही हैं या मुस्लिम हैं, किसी ने उस एक पर ज़रा भी उन्होंने उनसे हमदर्दी नहीं जता।
ये तो पहला ऐसा। वो तो मैं समझ गया, लेकिन मेरी, मैं जो आपसे स्पेसिफिक टिप्पणी चाहता हूं, ये सब हो गया, हिंदुओं ने पूरे देश में उनको आज हो सकता है वेलकम ना किया हो, हो सकता है कोई डिमॉन्स्ट्रेशन नहीं किया हो, हो सकता है ये नाराजगी रही हो, लेकिन फिर भी इस देश के, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे गुजरात हो, चाहे राजस्थान हो, वो इतनी लाखों में जो Kashmir अपना घर छोड़ के आए कश्मीरी पंडित, वो आज वहीं रह रह के छोटी छोटी उन्होंने अपनी तरक्की की और आज इस्टेब्लिश हो गए। लेकिन मेरा सवाल जो है, जो मैं बार बार उसलिए लाना चाहता हूं कि इस देश में ये भ्रम फैलाया गया, इतना बड़ा सानेहा, इतना बड़ा हादसा, Kashmir का पहला मुसलमान गृह मंत्री Bharat का बना और उसकी देखरेख में मात्र 40 दिन में इतना बड़ा सानिया होता है, इतना बड़ा कांड होता है। आप कश्मीरियत की बात करते हैं, आप Kashmir में मुसलमानों को एक खास किस्म के नहीं साहब, मुसलमानों में ऐसे लोग नहीं थे, आम लोग नहीं थे। ये मुमकिन है कि इतने बड़े सानिहा होने के बाद इतने कश्मीरी पंडितों के साथ आपने सब कुछ किया? और उसमें तो दो कहानियां भाई साहब ऐसी हैं वेद साहब कि जिसको जब जब मैं पढ़ता हूं तब तक मुझे लगता है कि ये आपके खून में, कश्मीरी मुसलमान के खून में वो नफरत थी कश्मीरी पंडितों के प्रति, क्योंकि अगर वो नफरत नहीं होती तो आप इतना जघन्य अपराध नहीं करते। दो कहानी मैं बताना चाहता हूं मैं सर, उस पर आपकी टिप्पणी चाहता हूं। जब आतंकवादी कश्मीरी हिंदू पंडितों को मार रहे थे तो श्रीनगर की मस्जिदों से अजान कौन दे रहा था? उस अजान की आवाज तेज क्यों की जाती? क्योंकि एक छप्पन की गोली की आवाज ना आए। आप शरिया का इस्तेमाल करके आप जो नारे लगे हैं वो देखिए ना, हम क्या चाहते हैं, Kashmir पंडितों मर्दों के बगैर और कश्मीरी पंडित औरतों के साथ। और जब लोग एक घर में घुसे, उन्होंने सबको मारा, और जब वो छत पे गए तो एक कश्मीरी हिंदू पंडित एक चावल के ड्रम में छुप गया। पड़ोसी ने कहा यहां है, उसने उसको मारा और इतनी बुलेट डाली कि उसमें से खून बाहर बहने लगा। मैं मैं दो बात पे सिर्फ रिएक्शन इसलिए चाहता हूं कि ये मेरा गुस्सा है।
नहीं, बात क्या है?
नहीं नहीं नहीं, मैं पूरी बात करूं, आप आप दीजिएगा रिएक्शन।
अच्छा,
उसमें खून निकला, उस मुसलमान ने उस ड्रम को खोला और उसमें खून के सने चावलों को उसकी नीचे जो बीवी थी उसके मुंह में ठूसा। एक दूसरी घटना, एक महिला वहां से भाग के दिल्ली आ गई, एक बैंक की कर्मचारी थी। Ved Rahi साहब, ये मैं बात इसलिए नहीं कह रहा, उन्माद में, गुस्से में, तत्कालिक तौर पे लोगों का गुस्सा होता है, लोग भीड़ आग लगा देते हैं। उस औरत को उसके सोलह कलीग्स ने ये कहा कि यहां कुछ बुरे लोग आ गए थे, ऐसे हो गया है, बहन तुम वापस आ जाओ। वो कश्मीरी हिंदू पंडित गिरजा टिक्कू वापस गई, इस भरोसे में कि इतने लंबे समय से रहे शायद ऐसी बात सच होगी। वो गई वैली में वापस। उन कलीग्स ने कहा तुम्हें हम अपने घर रखेंगे। उसने भरोसा कर लिया। उन सोलह लोगों ने उसके साथ मास रेप किया, उसके कपड़े उतारे, फिर हाथ की आरा मशीन से काट दिया। आप कहते हैं कि ये सोच समझ, ये नफरत का इतना आलम।
नहीं ये बात, ये देखिए, ये जो बात आपने बताई इससे भी ज़्यादा ज़्यादा हुआ है।
मैं मैं कह रहा हूं कि ये ऐसा नहीं हो, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई इमीडिएट हो, ये गहरी नफरत थी।
मैं भी <coughs> नहीं, मैं आपको, मैं मेरा नज़रिया थोड़ा सा आपसे डिफरेंस है, डिफरेंट है।
जी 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 जी, प्लीज प्लीज प्लीज।
बात क्या है, मैंने वो दौर भी देखा है Kashmir में ही अपने बचपन में। आज भी मैं, मैंने वो दौर अपनी आंखों से देखा है जब हिंदुओं और मुसलमानों में बिल्कुल ही नफ़रत नहीं थी। इतना ज़रूर था, वो जैसे होता है ना, थोड़ा सा रखो, रसोई का नहीं है, अच्छा थोड़ा सा सूखा मेवा खा लो, ये वो नहीं है, हिंदू मुसलमान में वो थोड़ा सा था। लेकिन मैंने वो दौर देखा है जब हिंदू, हर हिंदू, हर मुस्लिम फैमिली का एक फ्रेंड, एक दोस्त, एक गाइड, वो वो एक हिंदू पंडित हुआ करता था। ये भी मैंने अपनी आंखों से देखा है। और और आज भी मैं आपको पर्सनल बात बताता हूँ, आज भी मेरा एक बहुत ही अजीज़ दोस्त मुसलमान ही है वहाँ का, और मेरी ही उम्र का है, वो वो भी बहुत अच्छा लेखक है उर्दू का, उसका नाम नूर शाह है। तो मैं ये नहीं मान सकता कि वो था, लेकिन एक पचास साल के अरसे में जब लोगों को मज़हब के नाम पर गुमराह किया गया, तो ये सिचुएशन पैदा हो गई वहाँ, और हुई, डेफिनेटली हुई। आप जो बात बोल रहे हैं वो सब सच है, लेकिन हुई। और मैं आपकी फिर पहली को पहले क्वेश्चन पर ये आता हूँ कि इतनी खरा इतने ख़राब हालात के बाद आज भी जब मोदी जी ने, जब अमित शाह जी ने वहाँ पर उन लोगों को जेलों में ठोक ठोंस दिया जो करप्शन करते थे वहाँ, जो पैसे के ज़ोर पर जुल्म करते थे लोगों पर, हिंदुओं पर भी, तो हिंदुओं को तो निकाल दिया, इवन अपने मुसलमान भाइयों पर भी जो जुल्म करते, जिनको उन्होंने मज़हब के नाम पर भड़काया। जब इंडियन गवर्नमेंट ने 2014 के बाद उन सब लोगों को, मेरे ख्याल में वो 500 में 500 हज़ार के करीब लोग होंगे टोटल, जब उनको जेलों में ठोस ठोस दिया है, तो आज वहाँ पर हालात आलमोस्ट ठीक हो गए हैं Kashmir में। और बल्कि ये बड़ी हैरानी की बात है कि ए, सारे Bharat में मुसलमान जो हैं वो ये CAA कानून के ख़िलाफ़ काफ़ी तादाद में खड़े हो गए हैं, Kashmir में कोई खड़ा नहीं हुआ है। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि लोगों ने शायद किसी भी हालात में शुक्र मनाया है कि यार यहाँ से वो सत्तर साल हमने जो इतने देखे हैं, इतने भयानक वो सत्तर साल देखे हैं, शायद उसका इलाज अब शुरू हो जाए, ऐसा मुझे लगता है।
CAA का तो Kashmir में यही मैं कह सकता हूं कि ठीक है कि लोग पाकिस्तान से आए हुए मुसलमान की चिंता कर रहे हैं, लेकिन Kashmir में तो Bharat के हिंदू और मुसलमान को ही नहीं आपने रहने दिया था, उसी को नागरिकता आप नहीं देते थे। आप तो इतने एक्सक्लूसिव थे, तो आपकी मजबूरी यह है कि Bharat के लोगों के लिए CAA लगा रखा था आपने सत्तर साल से।
हाँ, चलो मैं कहता हूँ मजबूरी में ही सही, लेकिन अब जो वहाँ हालात मुझे लग रहा है, जो हुआ है, जो Bharat सरकार ने किया है, मैं वो पहला जो आपने मेरे मुझसे सवाल किया था, मेरे ख्याल में अब हालात ठीक होने के चांसेस बढ़ गए हैं, बहुत बढ़ गए।
मेरा नजरिया यह है कि जब तक Kashmir, खासतौर से वैली में कश्मीरी पंडितों को उनके बारह सौ मंदिर, उनके मकान, उनके घर उनके लुटेरों को, उनके मारने वाले हत्यारों को जब तक सज़ा नहीं मिलती, कश्मीरी पंडित अपने सम्मान के साथ जब तक वैली में नहीं लौटते, तब तक ये तमाम बातें बहुत अच्छी हैं कि माहौल ठीक है। माहौल ठीक एक तरफा है कि अब वहाँ कोई दूसरा है नहीं। अगर कश्मीरियत को जिंदा रखना है तो Kashmir के अंदर कश्मीरी हिंदू पंडित पूरे सम्मान के साथ, पूरे रुतबे के साथ वहां स्थापित हो, और वहां के वो मुसलमान जिन्हें आप आज भी कह रहे हैं कि वो Kashmir जिंदा है, वो गारंटी लें कि उनको मारने वालों को हम पहले पकड़ेंगे और इनको हाथ नहीं लगाने
तो मैं आपकी बातों से सहमत हूँ, लेकिन ये इतना आसान नहीं है जितना आप बोल रहे जितना ये क्यों नहीं, और और भी बड़ी मुश्किलात हैं, कश्मीरी पंडितों के साथ भी बड़ी मुश्किलात।
आई मैं एग्री कर रहा हूं, नहीं मैं कह रहा हूं ये आसान नहीं है, लेकिन
अभी क्या है, अभी पिछले तीस सालों में उनके बच्चे जवान हो गए हैं, वो Bharat में बहुत अच्छे ढंग से वैसे ही रह रहे हैं जैसे हमारे बच्चे रह रहे हैं। वो अब वहाँ जाएंगे कि नहीं जाएंगे और कैसे जाएंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। ये ये उन पर डिपेंड करता है। लेकिन अब होप जो है वो ये भी है कि उनके कश्मीरी पंडितों पंडितों के अलावा भी अभी जैसे मेरी लड़की है, मुझे बोल रही थी कि डैडी मैं वहाँ, उसने मुझे कोई दो साल पहले बोला कि मैं वहाँ Jammu में अपना घर बनाना चाहती हूँ। तो मैंने उससे कहा बेटा तुम तो ले ही नहीं सकते, तुम्हारी शादी तो एक मराठी लड़के से हुई है, तो वो तो वो तो तुम ले ही नहीं सकती हो।
स्टेट सब्जेक्ट ही नहीं
तो आज मैं बोल रहा था उसको कि तुम अब ले सकती हो, अब ले सकती हो।
आप ले सकते हो, that's right.
तो अब ये जो हालात बदले हैं, तो ये इतनी जो आप जिस जो जिस कश्मीरियत का ख्वाब जो मैंने अपने एक नावल लाल दद में दिखाया है कि असल कश्मीरी कश्मीरियत क्या है, वो मैंने इसमें दिखाने की कोशिश की है।
इसमें इसमें आपने पहले अच्छा अच्छा
तो मैं ये कह रहा हूँ कि अब ऐसा माहौल बन गया है कि अब Kashmir, Jammu Kashmir के हालात ठीक हो सकते हैं, ऐसा बन गया।
Ved Rahi साहब से बातचीत जारी रहेगी, एक ब्रेक लेते हैं और फिर Ved Rahi साहब ने जो दो किताबें लिखी हैं उन किताबों में जो कैरेक्टर है उनके बारे में पूछेंगे और 1924 का Kashmir के बारे में थोड़ी बात और करेंगे एक ब्रेक के बाद।
एक बार फिर Savarkar Smarak यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे जाने माने फिल्मकार, निर्देशक, लेखक, पत्रकार Ved Rahi साहब से। राही साहब, आपने एक नॉवेल लिखा, सुना है मैंने कि ये नॉवेल जो है लल दत्त, ये दस भाषाओं में छपा है और ये इसका छठा एडिशन है।
लल दत्त, हाँ, अच्छा जी।
इस नॉवेल के माध्यम से ये जो आपने छापा है, आप क्या कहना चाहते हैं, इस पे थोड़ा प्रकाश डालिए।
दरअसल क्या है, आ, Kashmir में आज से 700 बरस पहले लल दत्त कश्मीरी भाषा की पहली पोइटस थी,
अच्छा,
जिसने कश्मीरी भाषा में, उससे पहले 700 वर्ष से पहले Kashmir में ज़्यादातर संस्कृत बोली जाती थी, संस्कृत बोलने का रिवाज था। और मैं आपको ये भी बात बताना चाहता हूँ कि संस्कृत का जो हाई क्लास लिटरेचर है वो ऑलमोस्ट आधे, ऑलमोस्ट आधा Kashmir में लिखा गया है। अभिनव गुप्त, क्षेमेंद्र, उत्पल दत्त, भट्ट, वो बहुत सारे लेखक Kashmir में ही पैदा हुए थे संस्कृत के। तो लेकिन लल दत्त पोइटस ने पहली बार आम लोगों की भाषा कश्मीरी में पोइट्री करना शुरू की थी और उसकी और उसने ऐसी पोइट्री की है कि आज तक Kashmir में बड़े-बड़े पोइट्स पैदा हुए हैं, आज भी बहुत अच्छे-अच्छे कवि हैं Kashmir में, लेकिन उसके आगे कोई नहीं जा सका, वो जो पहली पोइटस बनी। और उसने जो लिखा है वो स्पिरिचुअल है ज़्यादातर। और मुझे उसकी पोइट्री इतनी पसंद थी कि मैं बहुत कई सालों से वो पढ़ता चला आ रहा था, बार बार पढ़ता था उसको। तो पता नहीं क्यों मुझे लगा कि मैं उस पर एक नॉवेल लिख सकता हूँ। और मैंने क्या किया कि उसकी पोइट्री में से ही कुछ ऐसे संकेत निकाले कि उसकी <laughs> लाइफ की कहानी बना दी मैंने <clears throat> और ये नावल मैंने लिख दिया। ये ओरिजिनली मैंने डोगरी में लिखा, फिर मैंने इसको हिंदी में लिखा, फिर मैंने इसको उर्दू में लिखा। और ये बड़ी अच्छी और ये इतनी पॉपुलर हुई किताब कि इसको कश्मीरी में ट्रांसलेट किया गया, सिंधी में, मराठी में, गुजराती में, इंग्लिश में। Jammu Kashmir की एक लैंग्वेज है पहाड़ी, उसमें ये कोई दस लैंग्वेज अभी अभी भारतीय विद्या भवन ने इसको इंग्लिश में छापा है। तो मैंने एक कोशिश की है कि Kashmir की वो पहली कवित्री, उसकी पूरी बचपन से लेकर लास्ट में जब वो शून्य में विलीन हो जाती है जैसे, तो उसकी ये कहानी है। और मुझे नहीं पता था कि ये इतनी पॉपुलर हो जाएगी। शायद इसमें कुछ लोग बोलते हैं असल कश्मीरियत जो है वो तो इसी में है। तो मुझे बड़ी खुशी होती है ये सुनकर कि मैं कश्मीरियत को जानता हूँ और मैं Jammu का रहने वाला हूँ और हमारी आधी लाइफ तो Kashmir में गुज़रती है, क्योंकि हम गर्मियों में Kashmir में रहते थे, सर्दियों में श्रीनगर Jammu में चले आते थे। मैं रेडियो स्टेशन में था और इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट।
इसी में आपने शायद वो 600 साल पहले जो आक्रमण हुआ या मुसलमानों की इस इसमें शायद वो भी वो उस घटना का भी जिक्र किया है ना आपने।
हाँ, इसमें हाँ मैंने इसमें ये वो ज़माना था उसका जब Kashmir में मुस्लिम इन इस्लाम का इन्फ्लुएंस जो था वो धीरे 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 बढ़ता चला गया था। इसी इसी पोइटस लाल दत्त के के वक्त में ही Kashmir का पहला जो मुस्लिम शासक बना वो इसके ही वक्त में बना। वहाँ के हिंदू, वहाँ के जो हिंदू लास्ट हिंदू राजा था वो कैसे ए, आ, किसी आक्रमणकारी के कारण वो वहाँ से भाग गया और उसकी रानी थी कूटा रानी, जिसने मुकाबला किया, लेकिन उसने मुकाबला जिन लोगों के साथ मिलकर किया उनमें एक मुस्लिम भी थे और उस मुस्लिम ने कैसे धीरे धीरे Kashmir में वहाँ शासक बना, वो बना। कूटा रानी को उसने जेल में डाल दिया, मर्डर किया। धीरे धीरे ये इस कहानी की बैकग्राउंड, ये इस किताब की मेन कहानी नहीं है, लेकिन बैकग्राउंड में वो सारा कुछ है। तो उसके ज़माने इसकी पोइट्री में कुछ ऐसे संकेत भी आए हैं कि हमारा जो कल्चर है ये बदलता चला जा रहा है और एक नया कल्चर जो है उसमें आता चला जा रहा है। कुछ इसकी पोइट्री में वैसे संकेत भी हैं और मैंने वो दिया है इसके, उसके बारे में भी लिखा है इस किताब में।
एक एक घटना है, पता नहीं मुझे उसका जो है रेफरेंसेस नहीं पता, कि वहाँ के जो राजा थे गुलाब सिंह, उनके दौर में उन्होंने जिस किस्म का काम किया एक राजा की हैसियत में, कि प्रजा में जब ये तमाम बदलाव हो रहा था, इन्फ्लुएंस बढ़ रहा था, इस्लाम की सोच ज़्यादा बढ़ रही थी, उस वक्त उस राजा के काम से लोग इतने खुश थे या इतना ज़्यादा उनके, उनका जो पूरा गवर्नेंस का स्टाइल था, उसने मुसलमानों को भी हिंदू बनने के लिए उकसाया और उस तरफ प्रेरित किया। लेकिन शायद उसके बारे में कुछ ऐसा है, अगर आप रोशनी डालेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, कि जब लोग हिंदू बनना चाहते थे तो वो क्यों नहीं हिंदू बने, वो कहाँ, क्या कहानी है वो, उस पर अगर आप रोशनी डालेंगे तो आज की जनरेशन को पता चलेगा कि आज सिर्फ कन्वर्ट होकर के ज़बरदस्ती हिंदुओं को मुसलमान बनाया जा रहा है, लेकिन एक ऐसा भी राजा था कि उसने अपनी गवर्नेंस से मुसलमानों को हिंदू बनने की तरफ प्रेरित करा था।
नहीं, मैं नहीं समझता कि महाराजा गुलाब सिंह ऐसा चाहते थे।
नहीं नहीं, उन्होंने अपने काम से ऐसा कर दिया।
नहीं, मैंने मैंने एक किताब पढ़ी है जो Kashmir के ही एक मुस्लिम Writer ने लिखी है, इंग्लिश में किताब, मुझे नाम अब उसका भूल रहा है। उन्होंने उसमें एक ज़िक्र किया है कि चूँकि महाराजा महाराजा गुलाब सिंह पहले Jammu के राजा थे, फिर उन्होंने अंग्रेज़ों के साथ कुछ समझौता किया और Kashmir को आलमोस्ट फ़तह किया, क्योंकि Kashmir में उस वक्त महाराजा रंजीत सिंह का जो मुस्लिम अफ़गान कोई एक था, वो वहाँ का था, तो उसको हर हरा कर उन्होंने वहाँ अपनी तो बहुत सालों के बाद महाराजा गुलाब सिंह के आने से Kashmir में थोड़ा अमन अमान कायम होने लगा, क्योंकि महाराजा गुलाब सिंह ने ही Jammu और Kashmir को एक किया था, बल्कि उन्होंने लद्दाख को भी इसमें मिला दिया। तो Jammu Kashmir और लद्दाख को मिलाकर उन्होंने Jammu Kashmir रियासत की बुनियाद रखी थी। तो उन्होंने पहली बार वहाँ कानून की हुकूमत कायम करने की कोशिश की। तो उस किताब में, मैं अब नाम भूल गया हूँ, उस लेखक का नाम भी भूल गया हूँ, उन्होंने अपने उसमें लिखा है, शायद मेरे वो नेव्यू हैं पुष्प सराफ,
पुष्प सराफ साहब जो दिल्ली में है, अच्छा,
दिल्ली में है वो, शायद उनको उस किताब का पता हो। तो क्योंकि उनके जो वालिद थे मेरे बड़े भाई, उनके पास वो किताब थी, तो उसमें उन कश्मीरी मुस्लिम Writer ने एक बात लिखी है कि महाराजा गुलाब सिंह का कानूनी राज बनने के बाद कुछ लोगों ने, मुस्लिम लोगों ने उनके पास आकर कहा कि आप हमें, हम हिंदू बनना चाहते हैं। तो महाराजा गुलाब सिंह ने कहा अच्छी बात है, अगर तुम बनना चाहते हो तो मैं तो नहीं बना सकता हूँ, मैं बनारस से कुछ पंडितों को बुलाता हूँ। तो उन्होंने बनारस के कुछ पंडितों को बुलाया कि ये लोग हिंदू बनना चाहते हैं। तो उन्होंने, पंडितों ने कहा नहीं नहीं, हिंदू मज़हब में कोई गैर हिंदू का आना बड़ा मुश्किल है, ये हो नहीं सकता। तो महाराजा ने कहा ठीक है, नहीं हो सकता, तुम्हारी मर्जी है तो नहीं होने दो। तो उन्होंने उनको नहीं बनाने दिया।
अब मैं एक आपसे आखिरी सवाल पूछता हूँ इस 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 इंटरव्यू के लास्ट में कि जो 1924 का दौर था, जिस दौर में आपके घर में उस वक्त के बड़े लीडरान आते थे, आपके घर में वो पॉलिटिक्स डिस्कस होती थी, वो दौर क्या था, ये मेरा आपसे आखिरी सवाल है।
देखिए, मैं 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 तो 1924 के 10 साल के बाद पैदा हुआ हूँ, तो लेकिन मेरे पिताजी ने एक ऑटोबायोग्राफी लिखी है, उसमें ये लिखा है कि वो लाहौर में थे, वकालत की पढ़ाई कर रहे थे, तो महात्मा गांधी ने नारा दिया था कि नॉन कोऑपरेशन का नारा दिया था कुछ, तो उन्होंने भी वकालत की पढ़ाई छोड़ दी। और लाला लाजपत राय लाहौर से एक अखबार निकालते थे वंदे मातरम, तो मेरे पिताजी उनके पास चले गए क्योंकि वो बीए पास कर चुके थे और ला की पढ़ाई छोड़ी थी। तो तो लाला लाजपत राय से बोले कि मैं Journalist बनना चाहता हूँ, तो आप मुझे अपने अखबार में रख लीजिए। तो उन्होंने कहा कि ठीक है। उन, उनके पास वो लेटर भी था लाला लाजपत राय का कि you are being in in appointed as a assistant editor. हाँ, तो वो वहाँ उन्होंने सबसे पहले जलियांवाला बाग के का जो मुकदमा चल रहा था उन दिनों, वो रिपोर्ट किया था शायद, ऐसा कुछ था उनका। तो फिर उनको ख्याल आया कि Jammu Kashmir से कोई पेपर नहीं निकलता है, तो मैं यहाँ, मैंने ले ली है ट्रेनिंग लाला लाजपत राय से, तो Jammu से क्यों नहीं पेपर निकालूं। तो वो Jammu में आ गए और लेकिन उन्होंने एक एप्लीकेशन दी महाराजा प्रताप सिंह को, जो महाराजा हरि सिंह के फादर थे, जो तो उन्होंने उस, उसका जवाब ही नहीं दिया। तो एक साल के बाद उन्होंने फिर एप्लीकेशन दी कि भाई मैंने आपको एप्लीकेशन दी थी कि आप अखबार निकालने का वो दीजिए मुझे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, नहीं, उन्होंने जवाब दिया कि हम इस पर गौर भी नहीं कर सकते।
तो उन्होंने फिर तीसरी दरख्वास्त दी कि नहीं आप, मैंने आपको पहले भी बोला था, आपने कहा कर, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये क्यों निकालना चाहता हूँ। मैं आप महाराजा साहब का और अवाम का, लोगों का रिश्ता मजबूत करना चाहता हूँ इस अखबार के ज़रिए, और आप सब आपके पास लोगों की खबर पहुँचाना चाहता हूँ और आपकी खबर लोगों तक पहुँचाना चाहता हूँ। कुछ ऐसी बातें उन्होंने लिखी जो जर्नलिज़म के असूल होते हैं। तो उन्होंने कहा कि हमने गौर किया है लेकिन नहीं, हमने नहीं।
अच्छा, मैं मैं मैं
तो चौथी दरख्वास्त पे उन्होंने उनको इजाज़त दे
मेरा मेरा सवाल तो ये आपसे आखिरी था, लेकिन एक आखिरी सवाल रह गया है। Ved Rahi साहब, आप Jammu में पैदा हुए, आपने Jammu को बनते बिगड़ते देखा, आपने कम्युनलिज्म को अपने चरम पे देखा, इस्लामिक ताकतों को अपने चरम पे देखा।
नहीं, मैं राइट्स देखे
और मैं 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 मैं, मैं दूसरी बात पे आना चाहता हूँ। आप तमाम सारा इतना सफरिंग होने के बाद आप Bharat की जो कॉमर्शियल कैपिटल जिसे कहते हैं, आप यहाँ बसे। मुझे जहाँ तक याद पड़ता है कि आपने एक स्वतंत्र वीर सावरकर के ऊपर तीन घंटे की फिल्म भी बनाई, बहुत पॉपुलर हुई वो फिल्म।
जी हाँ।
और आजकल आप उस फिल्म बनाने के बाद तीन घंटे में आपने बहुत कुछ दिखाया है, उसकी तारीफ हुई और वो फिल्म भी बहुत दूर दूर तक देखी गई। लेकिन उसके बावजूद भी आप अभी हाल में सावरकर के ऊपर नाटक लिख रहे हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन क्या कभी आपने जो आपने खुद जिया, जो सफरिंग आपने बर्दाश्त की, अपनी ज़मीन से इतनी दूर आ गए, कभी आपने कश्मीरियों के उस सफरिंग के बारे में फिल्म बनाने की क्यों नहीं सोची? और क्यों आपको लगता है कि आज सावरकर ज़्यादा रिलेवेंस हैं, ज़्यादा उनकी रिलेवेंसी है, इसलिए आप सावरकर पे काम कर रहे हैं? मेरा आखिरी सवाल है,
नहीं, पहले पहली बात तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने एक टीवी पर बहुत ही पॉपुलर सीरियल बनाया था, गुल गुलशन गुलफाम,
जो दूरदर्शन पे आता था।
दो दूरदर्शन पे आता था, और उसमें मैंने ये बताया था कि Kashmir के Kashmir में हिंदू और मुसलमान कैसे आपस में मिलजुल कर रहते थे और उनकी अपनी सामाजिक प्रॉब्लम्स क्या हैं, ये मैंने उसमें बताया था। और वो इतना पॉपुलर हुआ था कि मैंने, और वो यहाँ आकर ही बनाया था मैंने, क्योंकि उसे बनाने के लिए मैं यहाँ से अपना यूनिट लेके तो वहाँ गया था, Kashmir में गया था और वहाँ शूटिंग की थी। लेकिन आप हैरान होंगे ये सुनकर कि एक दिन मैं हाउस बोट में शूटिंग कर रहा था और जैसे ही मैंने कहा कैमरा स्टार्ट, तो पीछे एक बम फटा। तो मैं मैंने कहा ये मैंने तो कोई बम पीछे लगाया नहीं था, ये क्या हुआ? तो पता चला कि वहाँ उन्हीं दिनों वो ये जो टेररिज्म था उसकी उसका आगाज़ हुआ था। ये बात मैं कर रहा हूँ नाइनटीन एटी नाइन की, ये उन्हीं दिनों शुरू हुआ था।
1989 का मतलब करीब करीब उस वक्त की बात कर रहे हैं जब दिल्ली के अंदर वीपी सिंह की सरकार थी और मुफ्ती मोहम्मद सईद होम मिनिस्टर थे।
नाइन का, हाँ हाँ वो उसी वक्त की बात है। हाँ यस यस होम मिनिस्टर, ये उसी वक्त की बात है।
ये उसी वक्त की बात है।
तो ये मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि मैं यहाँ आकर अपने Kashmir को भूला नहीं हूँ, Jammu को भूला नहीं हूँ, बल्कि मैंने कोशिश की है। बल्कि
लेकिन लोग ये कहते हैं कि आप Mumbai आकर के सावरकर को ज़्यादा याद रखते हैं और Kashmir को कम रखते हैं। तो जो आपका वर्तमान जो नाटक आप लिख रहे हैं उसमें क्या दिखाना चाहते हैं सावरकर के ऊपर?
नहीं, क्या बात यह है कि सावरकर से Kashmir दूर नहीं है और दूर और Kashmir सावरकर से भी दूर नहीं है। आज Kashmir के जो हालात ठीक हो रहे हैं तो ये हम वीर सावरकर की पॉलिसीज़ की वजह से ही ठीक हो रहे हैं, जिसे नरेंद्र मोदी जी या अमित शाह जी वो कर रहे हैं। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, ये Kashmir, ये हम अगर हम इसको एक ही राष्ट्र मानते हैं तो Kashmir बॉम्बे से दूर नहीं है। मैंने वहाँ वहाँ यहाँ आकर सिर्फ गुल गुल गुलशन गुलफाम ही नहीं बनाया है, लाल दत्त की कहानी भी लिखी है। और ये दूसरी किताब जो मैं आपके हाथ में है, ये ये अनंत जो है, ये उस मूवमेंट की कहानी है जो Jammu में श्राइन बोर्ड की वजह से जो हुआ था, ब्लॉक तीन महीने सारा Jammu बंद रहा था और वहाँ कितने युवकों ने अपना आत्म बलिदान किया था।
अनंत, हाँ, जो हुआ था, ब्लॉकेड हुआ था जो।
इसमें मैंने ये बताया है कि Jammu के लोग तो आत्म बलिदान देते हैं अपने, लेकिन टेररिस्ट लोग जो हैं वो दूसरों की जान लेके वो अपना काम, अपना मकसद पूरा करना चाहते हैं।
Ved Rahi साहब, आप कश्मीरी, मैं, मैं, मैं कश्मीरी होने के बावजूद भी यहाँ रहे, Kashmir आपसे दूर नहीं है, आपकी आत्मा बसती है।
और ये
लेकिन अगर जितना काम आपने वीर सावरकर के ऊपर किया है, अगर मैं आपसे सिर्फ दो लाइन में ये पूछना चाहता हूँ कि अगर ये देश सत्तर सालों के बाद जिस मुकाम पे पहुंचा है, क्या आप मानते हैं कि वीर सावरकर की फिलॉसफी को अगर ये फॉलो करता तो आज ये देश जिस मुकाम पे खड़ा है वहाँ नहीं होता? क्योंकि वीर सावरकर के ऊपर आपने बहुत अध्ययन किया है, बहुत रिसर्च की है। दो लाइनों में मुझे बताइए कि सावरकर का जो हिंदुत्व था या सावरकर का जो Hindusthan था, वो अगर ऐसा नहीं होता, अगर आज उनकी पॉलिसी पे चला जाता।
मैं
आप
नहीं, मैं ये समझता हूँ कि पिछले छः सात बरस में जो जो Bharat में हो रहा है उसमें बहुत कुछ सावरकर की विचारधारा है तो ये सब कुछ हो रहा है। हमें ये मानने में बिल्कुल ही संकोच नहीं होना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि सावर वीर सावरकर को गलत ढंग से प्रोजेक्ट करके कुछ ख़ास ताकतों ने उनको इतना कंट्रोवर्शियल बना दिया है। और इतना कंट्रोवर्शियल बनाया है तो इसमें कोई गलती भी नहीं है, क्योंकि कंट्रोवर्सी में भी जो इंसान की अच्छाइयाँ होती हैं वो बाहर आती हैं। तो मैं समझता हूँ कि मैं समझता हूँ कि मैं मैंने जो पिक्चर बनाई थी वीर सावरकर पर, वो इतनी पॉपुलर हुई कि मैं समझता हूँ लोगों ने उससे बहुत कुछ सीखा होगा। और इस वक्त मैं दरअसल चूँकि फ़िल्म फ़िल्म वगैरह नहीं बना सकता हूँ, तो मैंने सोचा कि मैं एक नाटक लिखता हूँ जो फ़िल्म में कुछ रह गया है, क्योंकि तीन घंटे में वीर सावरकर का जो व्यक्तित्व है वो इतना विराट है कि उसे तीन घंटे में समा समोया नहीं जा सकता है। तो जो कुछ रह गया था और जो आज का संदर्भ है, जबकि हमारा Bharat बदल रहा है, मेरे ख़्याल में वीर सावरकर जी की जो का जो दर्शन है वो ही इस कंट्री को और भी आगे लेके जाएगा। जैसे आज लेके जा रहा है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा उनको उनको समझने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर हम फ़िल्म, नाटक, टीवी, अपनी डेली लाइफ में अगर हम उन चीज़ों को नहीं अपनाएंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। मेरे ख़्याल में जैसे जैसे वक्त गुज़रता जाएगा वीर सावरकर जी की अहमियत बढ़ती जाएगी।
आप ये कहना चाहते हैं कि वर्तमान प्रदेश में गांधी इररिलेवेंट हो चुके हैं?
ये इतना आसानी से तो नहीं कहा जा सकता इर्रेलेवेंट हो चुके हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे जैसे वक्त गुज़रता जाएगा हम वीर सावरकर जी को <laughs> ज़्यादा से ज़्यादा समझेंगे। मेरे ख़्याल में हम गांधी जी को भी ज़्यादा से ज़्यादा समझेंगे कि उन <coughs> उनमें उनकी महानता क्या थी और उन्होंने अपने देश के लिए जो किया उसमें कहाँ कहाँ कुछ रह गया है।
आप ये कहना चाहते हैं कि गांधी रिलेवेंट थे लेकिन आज वीर सावरकर रिलेवेंट ज्यादा हैं।
ये ज़्यादा अच्छी बात है। ये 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 ज़्यादा अच्छा आपने कहा है कि शायद मेरे ख़्याल में आज गांधी जी से वीर सावरकर जो है वो ज़्यादा
वेद भाई, ज्यादा।
रेलेवेंट हैं।
रेलेवेंट है।
Ved Rahi साहब, आप स्वतंत्र वीर Savarkar Smarak में तशरीफ़ लाए, यूट्यूब चैनल को आपने पहला इंटरव्यू दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.
Thank you.